Uh. Yeah. Uh.
नमस्कार दोस्तों, मार्केट एनालिसिस के वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम यहाँ पे प्रिपरेशन करेंगे आने वाले वीक में मंडे हमें कैसे ट्रेड करना है। जैसा हमने यहाँ पे कल प्रिपरेशन किया था कि हमें ये एक रेजिस्टेंस हमें फेस करने को मिलेगा, जो हमारा लेवल था यहाँ पे उसी लेवल पे आप देखोगे एग्जैक्टली यहाँ से रिवर्सल आया था। आज यहाँ पे हाई लगा है 676, पर हमारा शॉर्ट का हमने क्या कहा था कि जब यहाँ पे ये लेवल के बाद में ये जो ट्रेंड लाइन था उसके बाद में हमें ब्रेकडाउन मिलता है तो शॉर्ट करना, तो ये हमारा परफेक्टली लेवल था, यहाँ पे शॉर्ट किया था जहाँ पे आपको 40 पॉइंट्स मिला। मैंने यहाँ पे इस लेवल के आसपास मैंने कॉल शॉर्ट किया था और यहाँ पे कंफर्मेशन के बाद मैंने और शॉर्ट किया, पर यहाँ पे मैंने बुक किया था। मेरे पास अभी ओपन में खाली banknifty का ही है क्योंकि वहाँ पे थोड़ा वीकनेस दिखाई दे रहा था। nifty आज थोड़ा ज़्यादा वीक था, पर banknifty आने वाले दिन में वीक हो सकता है, तो उसकी वजह से मैं उसको वहाँ पे शॉर्ट कैरी करके गया था। सेकंड था हमारा banknifty का, ये हमारा रेजिस्टेंस था, दो बार अटेम्प्ट किया फेल हो गया और फिर यहाँ पे कंटिन्यू सेल ऑफ आया हुआ है। अब क्या होगा, जब तक ये यहाँ पे इसके ऊपर नहीं जाता है तब तक ये हमारे लिए एक रेजिस्टेंस का ही काम करेगा, जो ऊपर में लेवल आएगा 180 से लेके 220 के बीच में। फिन फिनेक्स का यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन, उसी के आसपास हमने यहाँ पे कंसोलिडेशन किया और एंड में जाके यहाँ पे नीचे की साइड अच्छा सा फॉल दिखाया। सबसे ज़्यादा जो मैंने लास्ट टाइम आपको बताया था कल के वीडियो में कि हमें जो यहाँ पे पैसा मिलेगा वो स्टॉक में मिलेगा, तो हमने यहाँ पे पहला शेयर किया था वोल्टास, जो मैंने आपको आ, कल भी बताया था कि ये आपको यहाँ पे शॉर्ट के लिए ही कैंडिडेट है। तो हमारा आज का यहाँ पे शॉर्ट था 797 के नीचे, ये हमारा मेक और ब्रेक इस लेवल पे था और यहाँ से कंटिन्यू फॉल आया। सेकंड था हीरो मोटो, जो कल आपके साथ डिस्कस किया था कि ये एक ब्रेकआउट फेलियर हो सकता है, तो आपको शॉर्ट करना है तो कर सकते हो यहाँ पे। तो आज इसने यहाँ पे ट्वेंटी नाइन हंड्रेड के भी नीचे गया था, इसमें भी काफ़ी अच्छा सा था। और एक था deepak nit 2068 था हमारा शॉर्ट का लेवल, और यहाँ से देखेंगे तो इसमें भी करीबन 60 पॉइंट का यहाँ पे फॉल हमको देखने को मिला था। तो ये स्टॉक का आज देखें तो काफ़ी अच्छा सा हमको यहाँ पे ट्रेड देखने को मिला और पैसा भी कमाया था। तो अब हमें नेक्स्ट मंडे के लिए स्टॉक देखने हैं कि वहाँ पे हमें कैसे पैसा मिल सकता है और ऐसे स्टॉक ढूंढना है कि जहाँ पे ब्रेकआउट फेलियर का हायर चांस रहता है। तो अब वापस चलते हैं हम यहाँ पे डेली चार्ट पे। दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर करना।
तो हमारा फर्स्ट यहाँ पे रहेगा nifty का, इसको मैं रिमूव कर देता हूँ। तो फर्स्ट यहाँ पे देखेंगे तो दो हमें यहाँ पे रेड कैंडल दिखाई दे रहे हैं। तो अब हमें क्या देखना है, क्योंकि ये एक सपोर्ट है इसका जो है 531, क्लोजिंग हमारा 563 हुआ है। तो जैसे ही यहाँ पे 530 के नीचे जाएगा मार्केट, हम यहाँ पे हायर चांस है कि वापस 18472 तक जा सकते हैं, यानी कि एक और रेड कैंडल हमें यहाँ पे बनता हुआ दिख सकता है। और वो रेड कैंडल इस हिसाब से जैसे यहाँ से इस लेवल के आसपास होगा ओपन, तो हमें यहाँ तक का एक मिल सकता है कैंडल। ये रेड कैंडल हमारे लिए थर्ड कैंडल यहाँ पे बन सकता है। तो अब हमें अगर यहाँ पे शॉर्ट कैरी कर रहे हैं तो 18472 तक हम यहाँ पे पहला टारगेट ले सकते हैं। फिर यहाँ पे देखेंगे कि नेक्स्ट यहाँ पे क्या बाउंस आता है। banknifty में, banknifty में सब रिमूव कर देते हैं। इसमें देखेंगे तो एक इनसाइड बार कैंडल बना हुआ है। हमारा लो था 917, आज का है 932। यहाँ पे इनसाइड बार बना हुआ है, तो इनसाइड बार कैंडल के जैसे ही ब्रेकडाउन मिलता है तो हमें काफ़ी अच्छा सा एक मूव मिलेगा। 917 है और ऊपर कौन सा है 459, करीबन ये 500 पॉइंट का है। तो यहाँ से अगर 500 पॉइंट जाता है तो 43,400 के आसपास हमें ये जाता हुआ देखने को मिल सकता है। तो हमें यहाँ पे वेट करना है, जैसे ही एक्टिवेट होता है हम इसको शॉर्ट कर सकते हैं। सिमिलर हमें यहाँ पे इनसाइड बार कैंडल नहीं है पर नेगेटिव कैंडल है, ट्रेंड लाइन के नीचे क्लोज होने में कामयाब हुआ है, तो हम इसको भी एक नेगेटिव मान के चलेंगे। जब तक हम यहाँ पे 19,510 के ऊपर सस्टेन नहीं करते हमारा सेल ऑन राइज रहेगा। स्टॉक में कोटक रहेगा हमारा फर्स्ट। यहाँ पे आज भी हमने यहाँ पे शॉर्ट का ही था, पर आज क्या किया इसने गैप डाउन खुला था। गैप डाउन के बाद इसने वापस एक अटेम्प्ट किया, रिजेक्शन कहाँ पे लिया, ये कैंडल का जो लो है उसके पास से इसने रिजेक्शन लिया और फिर यहाँ पे एक शूटिंग स्टार कैंडल बनाया हुआ है, इन्वर्टेड हैमर भी बोल सकते हो। अभी भी हमको यहाँ पे ध्यान में क्या रखना है, आज के लो के नीचे निकलता है फिर से शॉर्ट करेंगे, टारगेट 1826 का। फिर आता है हमारा अपोलो, जो मैं बात कर रहा था कि ब्रेकआउट फेलियर का हमें स्टॉक ढूंढना है। तो यहाँ पे देखेंगे काफ़ी अच्छा सा मूव हमको देखने को मिला था, एक first breakout consolidation, second attempt fail. अब यहाँ पे जाके फिर से हमें एक दोजी कैंडल बना बनता हुआ देखने को मिल रहा है, इसको ग्रेवस्टोन डोजी भी बोलते हैं। तो यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है कि आज का लो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा, जो है 4907 है और वो एक राउंड फिगर के पास में है। तो जैसे ये लेवल ब्रेक करता है एक आपको क्विक मूव यहाँ तक मिल सकता है, जो है 4797 यानी 100 पॉइंट आपको नीचे मिलेगा। फिर है यहाँ पे grasim. grasim में आप देखोगे तो एक एम पैटर्न से आपको दिखाई दे रहा है, छोटे टाइम फ्रेम पे यहाँ पे आपको एम पैटर्न देखने को मिलेगा, यहाँ से ये वाला।
और यहाँ पे क्या है, 50% रिट्रेसमेंट भी आपका मिल रहा है यहाँ पे। और ये inside bar candle perfect combination सबका हो रहा है यहाँ पे। तो 1708 के नीचे हम शॉर्ट कर सकते हैं, हमारा स्टॉप लॉस रहेगा 1738, हमारा टारगेट रहेगा 1658। अच्छा सा यहाँ पे नीचे के साइड एक टारगेट मिल सकता है 50 पॉइंट के आसपास का। यहाँ पे जब आपका एक्टिव हो जाता है तो आपका स्टॉप लॉस फिर मूव होके आ जाएगा 24 के आसपास। फिर जो भी यहाँ पे कैंडल बनेगा उसका जो हाई रहेगा वो आप ट्रेल करके जा सकते हो। Option चेन की बात करते हैं तो Option चेन में nifty में देखेंगे तो अभी भी हमको यहाँ पे 18,700 पे ही हाईएस्ट ओआई देखने को मिल रहा है दोनों साइड। यानी कि यहाँ पे जिन्होंने शॉर्ट किया है उनको अभी भी लग रहा है कि ये यहाँ पे वापस इस लेवल पे आएगा और उनको यहाँ पे एग्जिट का मौका मिलेगा। तो आपको ध्यान में क्या रखना है अभी कि मार्केट फ्लैट ओपन होगा ना तो भी इनको यहाँ पे प्रॉब्लम होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ फ्लैट ओपन होगा तो इनको मौका यहाँ पे नहीं मिलने वाला है। धीरे भी छोट यहाँ पे एक छोटा भी डीप आया फिर इनका स्टॉप लॉस हिट होगा। इनको यह क्या होगा कि ये दो वीक छुट्टी है तो ये हमारा यहाँ पे अगर पंद्रह बीस पच्चीस या पैंतीस पॉइंट भी ऊपर खुल गया तो ये 147 वाला 120 के आसपास हो जाएगा, तो वो उनका लॉस कम होगा। पर अगर इनको यहाँ पे एग्जिट नहीं देना होगा तो मार्केट क्या करेगा, 18550 के नीचे खुलेगा या तो खुल के ही सीधा नीचे आ जाएगा। उस टाइम इनका स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा। पर हमें ध्यान में क्या रखना है, अभी भी 18,700 का पुट अगर यहाँ पे फिर से बिल्डअप होने लगता है तो हमें यहाँ पे मार्केट एक और अटेम्प्ट करने को देखने को मिलेगा 18660 तक का। जो फ्रेश आपको बाइंग करना है 685 के बाद में ही बाई करना है। नीचे में ध्यान में रखना है हमें कि अगर कॉल 18,500 जो अभी 18 लाख है वो यहाँ पे इंक्रीज होता है तो हम फर्दर नीचे की साइड शॉर्ट करेंगे। Banknifty, bank nifty 44,000 ये सीरीज़ में भी हाईएस्ट ओआई अभी के हिसाब से चल रहा है, पर हमें इन द मनी पुट के साइड शॉर्ट होता हुआ नहीं दिख रहा है। तो आपको ध्यान में रखना है कि पुट आपको जो ध्यान में रखना है वो है 44,300 का। इसमें अगर यहाँ पे बिल्डअप होता है तो हमारा मार्केट ऊपर की ओर जाएगा, नहीं तो 44,200 एक रेजिस्टेंस का काम करेगा। नीचे में जो सपोर्ट रहेगा वो रहेगा 43,700 और 43,500 के आसपास। तो नीचे में ध्यान में रखना है 43,700 एक कॉल, वहाँ पे बिल्डअप देखने को मिलता है तो मार्केट एक बार नीचे जाएगा। अब वापस चलते हैं हम यहाँ पे हमारे चार्ट पे। ग्लोबल क्यूज अभी के हिसाब से देखेंगे तो एस जी एक्स nifty 15 पॉइंट दिखाई दे रहा है, डाउ जोन्स अभी माइनस है 18 पॉइंट, नैस्डैक की वजह से हमारा एस जी एक्स nifty ऊपर हमको दिखाई दे रहा है। अगर यहाँ पे हमने ये लेवल के आसपास यहाँ पे क्लोजिंग कर दिया तो एक नेगेटिव क्लोजिंग हो जाएगा। फिर यहाँ पे क्या क्या ये बड़े टाइम फ्रेम पे इसको भी एम पैटर्न मिलेगा जो वापस सपोर्ट लेने आएगा 3317। अगर यही लेवल को होल्ड कर जाता है 33781 तो यहाँ पे एक अटेम्प्ट करेगा ऊपर का ये जो ट्रेंड लाइन है वहाँ तक जाने का।
बाकी चीज़ देखेंगे तो बाकी न्यूट्रल है क्योंकि यहाँ पे भी गिरावट आ रही है और इसमें भी अभी कोई है नहीं मूवमेंट। क्रूड ऑयल सपोर्ट से बाउंस लिया हुआ है, यूएसडी आईएनआर भी ब्रेकआउट नहीं दिया है और बाकी सब तो बाकी सब ग्लोबल क्यूज के हिसाब से न्यूट्रल है। अगर ये हमारा डाउ जोन्स वो अगर यहाँ पे क्लोज कर देता है रेड में और नस्डैक जो अभी 181 दिखाई दे रहा है, इसने अगर यहाँ पे एक शूटिंग स्टार कैंडल बना दिया इनसाइड बार में, तो यहाँ पे एक नेगेटिव हो जाएगा मंडे के लिए। बात करते हैं अभी हम intraday में कैसे ट्रेड करना है। तो intraday में nifty पहले ले लेते हैं। तो 15 मिनट का चार्ट हम देखेंगे तो यहाँ पे आपको पहले देखने को मिल रहा है कि एक यहाँ पे ट्रेंड लाइन बनेगा आपका इस लेवल से। तो जब तक अब हम यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन के नीचे है तब तक हमारे लिए यहाँ पे कोई बाय नहीं बनता, यानी कोई भी कॉल हमें नहीं लेना है। यहाँ तक तो आपको कॉल का सोचना ही नहीं है जब तक हम इस लाइन के नीचे है। तो मार्केट अगर यहाँ पे ओपनिंग होता है 625 तक, तब तक भी हम यहाँ पे पुट का ही देखेंगे। यहाँ पे होता है छोटा स्टॉप लॉस रहेगा हमारा, यहाँ पे हम फिर से पुट बाय करेंगे। हमारा टारगेट वापस होना चाहिए ये 18,470 अभी हमारा नेक्स्ट टारगेट यहाँ पे बन रहा है, ये वाला हमारा नेक्स्ट टारगेट है। फ्लैट ओपनिंग होता है, जैसे ही यहाँ पे ये 555 को ब्रेक करता है शॉर्ट करेंगे, 530 एंड 478 हमारा टारगेट रहेगा। ऊपर के लिए वेट करना, जब तक ये लेवल के ऊपर नहीं जाते तब तक हमें अच्छा कोई बाइंग में मिलेगा नहीं। तो गैप अप ओपन होने के बाद में आज जैसा यहाँ पे देखा था हमने Price Action, उसी हिसाब से हमें Price Action देख के शॉर्ट करना है या तो फिर लॉन्ग करना है। banknifty में, banknifty में देखेंगे तो हमें यहाँ पे एक क्लियर ट्रेंड लाइन तो हमें दिखाई नहीं दे रहा है, पर अगर हमें ट्रेंड लाइन अगर यहाँ से बनाना है तो इस हिसाब से बनता है। अगर हमने यहाँ से लिया तो ये अभी हमारा ट्रेंड लाइन बन रहा है, जिसको हमने दो अटेम्प्ट किया है ब्रेकडाउन का। तो दो अटेम्प्ट ब्रेकडाउन का किया है पर ब्रेकडाउन नहीं हुआ है। पर अच्छी चीज़ क्या है कि इसके ऊपर भी सस्टेन नहीं किया है। लॉन्ग तभी करना है जब हम वापस ये कैंडल के ऊपर क्लोज होते हैं। ये क्या है लो यहाँ पे 231, तो जब तक ये इसके ऊपर नहीं जाता है तब तक हमें कोई भी बाय नहीं करना है। यहाँ पे कोई भी लेवल में आता है Price Action आपका नेगेटिव बनता है, शॉर्ट करेंगे। लाइक ऐसा बना तो भी शॉर्ट करना है, फ्लैट ओपन होके ये लेवल ब्रेक किया 930 का तो भी शॉर्ट करना है। तो हमारा नीचे में टारगेट बनेगा 848 आएगा एंड 790 हमारा टारगेट, और उसके सॉरी 690 टारगेट आएगा, और उसके नीचे गया तो फिर 546 एंड 400 के आसपास हम जा सकते हैं।
फिन nifty ये हमारा ट्रेंड लाइन है, अभी एक रेजिस्टेंस का काम करा, इसको अगर डब्ल्यू पैटर्न करना है तो ये लेवल के ऊपर क्लोज देना पड़ेगा। तो 510 के ऊपर सस्टेन करता है तो हम बाय करेंगे फॉर द टारगेट ऑफ 630, नहीं तो फ्लैट ओपनिंग होने के बाद में यहाँ पे फिर से ये लो ब्रेक करता है 390 का, हम शॉर्ट करेंगे फॉर द टारगेट ऑफ 287 के लिए। ये दोनों के बीच में फंसा हुआ है यहाँ पे, तो इसके पास क्या है कि ऊपर में यहाँ पे रेजिस्टेंस भी मिल गया है उसको, नीचे एक सपोर्ट भी मिल गया है। सपोर्ट एक्चुअली इस लेवल के आसपास कहीं बनता है ये वाला, तो उसी के बीच में अभी फंसा हुआ है। एक्सपायरी भी है तो पॉसिबल है नीचे से सपोर्ट लेके वापस इस लेवल पे आके एक्सपायरी खत्म कर दे 19500, अनलेस इसके नीचे ही हम काफ़ी वॉल्यूम के साथ ब्रेकडाउन दे दें। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आज का वीडियो पसंद आया होगा। अच्छा लगा तो दोस्तों लाइक एंड शेयर जरूर करना। थैंक यू, मिलते हैं नए वीडियो में। टेक केयर, बाय बाय।